बॉलिवुड आक्टर रितिक रोशन इन दिनों काफी चल्चाओं में बने हुए हैं दरसल रितिक को लेकर खबरे हैं कि वो संजय लीला भनसाली की फिल्म इन्शाअल्लाः में काम करते हुए नजर आ सकते हैं संजे लीला भनसाली सलमान खान और आलिया भट को लेकर फिल्म इन्शाह अल्ला बनाने वाले थे लेकिन जब से सलमान खान ने ये प्रोजेक्ट छोड़ा है सलमान के रिप्लेस्मेंट को लेकर ये प्रोजेक्ट सुर्खियों में बना हुआ है इसी बीच ऐसी चर्चा हुई कि भनसाली ने ये प्रोजेक्ट बन कर दिया है लेकिन इन्शाह अल्ला बन रही है और आलिया भट अभी भी फिल्म का हिस्सा है सल्मान खान की जगह फिल्म के लिए पहले शारुक खान और रनवीर सिंग का नाम सामने आया था अब इस लिस्ट में रितिक रोशन का नाम भी जुड़ गया है कहा जा रहा है कि रितिक रोशन हाल ही में संजे लीला भनसाली से मिले कहा जा रहा है कि ये मुलकात इन्शाह अल्ला को लेकर हो सकती है अभी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अभी चानल को सब्सक्राइब करें इसी तरह की चटपटी न्यूज देखने के लिए फिर मिलेंगे मसालेदार खबरों के साथ बाई बाई